सो हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों मेरा नाम बाबुल कुमार और आप देख रहे हैं Gyan tech support YouTube channel. So दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि fl studio mobile में gms pattern को कैसे बनाते हैं और दोस्तों उसको यूज कैसे करते हैं। तो दोस्तों सारा कुछ बताना इस वीडियो में, तो इस वीडियो को एंड तक देखते रहें और इस चैनल बनाए तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें, क्योंकि मैं इस चैनल पे fl studio mobile से रिलेटेड वीडियो लाता ही रहता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे जैसे कि आप देख सकते हैं, यहाँ पे जो है मेरा एक प्रोजेक्ट बना हुआ है, यानी एक सॉन्ग को मैंने रिमिक्स करके रखा है। तो सबसे पहले इसका मैं gms आपको सुना देता हूँ, ठीक है। उसके बाद मैं आपको बताता हूँ कि इसका फ़ायदा क्या है और इसको यूज कैसे करना चाहिए, ठीक है। तो चलिए मैं यहाँ से इसको प्ले कर लेते हैं, यहाँ पे ला के और एक बार प्ले करते हैं, ठीक है। ये हमारा पहला है और एक और है मेरे पास, तो मैं इसको भी सुना देता हूँ। यहाँ पे इसको भी वॉल्यूम दे देते हैं, ठीक है। जैसे कि आपने सुना एक सैंपल था डेमो, और अगर हम इसको सॉन्ग के साथ प्ले करेंगे तो आपको काफ़ी मज़ा आने वाला है। तो एक बार हम सॉन्ग के साथ प्ले कर लेते हैं, ठीक है। जैसे कि आप देख सकते हैं, तो यहाँ पे जो है मैं सॉन्ग को ज़्यादा प्ले नहीं करूँगा क्योंकि कॉपीराइट का इशू आ सकता है, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पे जो है हम इसको न्यू और इन पट्टी कर लेता हूँ। तो चलिए यहाँ से हम न्यू इन पट्टी कर लेते हैं, कंटिन्यू ओके, और इसका बीपीएम जो है हम 130 कर लेते हैं, ठीक है। उसके बाद आपको करना क्या होगा, सबसे पहले fl studio mobile को ओपन कर लेना होगा। ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको प्लस पे क्लिक करना है। प्लस पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे जो है आपको gms का आइकन देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो सिंपली आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको करना क्या होगा, तो दोस्तों यहाँ पे आपको जो है बहुत सारे फाइल देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो आपको यहाँ पे सेकेंड नंबर पे जो आपको दिख रहा है बेस, इस सेकेंड नंबर पे वाले पे क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको बहुत सारे सैंपल देखने को मिल जाएगा। आप चाहें तो यहाँ से भी यूज कर सकते हैं या फिर आपके गैलरी में है तो वहाँ से भी आप यूज कर सकते हैं। जैसे आपके अंदर फाइल मैनेजर में है तो वहाँ से भी आप यूज कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। तो यहाँ पे हम एक सैंपल ले लेते हैं ऊपर वाला, उसके बाद आगे बताता हूँ, ठीक है। यहाँ पे हमारा एक सैंपल आ चुका है। अभी यहाँ पे कुछ इस टाइप से आइकन देखने को मिल जाएगा। तो आपको करना क्या होगा दोस्तों, यहाँ पे जो है आपको बहुत सारे चीज़ें देखने को मिल जाएगा। तो आपको देख, जैसे कि मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा सी फाइव, ठीक है। तो आपको यहाँ पे C four, C three, C two इस तरह का देखने को मिल जाएगा। तो आपको करना क्या होगा, यहाँ पे जो है आप नीचे स्क्रॉल करते हुए जाना है और यहाँ पे आपको ढूंढना होगा सी फोर, ठीक है। जहाँ पे आपको सी फोर मिलेगा वहीं से आपको pattern बनाना स्टार्ट करना होगा।
तो यहाँ पे जो है आपको बहुत सारे डब्बे देखने को मिल जाएगा। तो ये डब्बे को आपको समझना होगा। जैसे कि यहाँ पे आपको टोटल चार डब्बा दिख रहा होगा, ठीक है, ये एक, दो और तीन और चार, ठीक है। चार डब्बे के अंदर भी चार डब्बा है, जैसे कि आप देख सकते हैं, ये एक, दो, तीन, चार, ठीक है, ऐसे। तो आपको इस डब्बे को समझना होगा। तो पहले वाला जो लगाना होगा आपको, पहले वाला लगाना होगा यहाँ पे, ठीक है। मैं आपको एक बार फिर से समझा देता हूँ, ठीक है। पहले वाला जो लगाना होगा आपको यहाँ पे लगाना होगा, ठीक है। दूसरे वाला जो लगाना होगा यहाँ से यहाँ तक, दोनों साथ में। और तीसरे वाला जो लगाना होगा फिर से यहाँ पे, चौथे वाला ये दोनों साथ में लगाना होगा, ठीक है। मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ, ऐसे लगाना होगा। तो यहाँ पे हम पहले वाले पे लगाते हैं और इसको छोटा कर लेते हैं, अपने फिंगर से ऐसे छोटा कर लेते हैं। फिर दूसरे वाले पे लगाते हैं और इसको बड़ा कर लेते हैं यहाँ तक, यानी एक डब्बे से दो डब्बे तक। पहला वाला जो है लगाना है सिर्फ एक डब्बे में, दूसरा वाला लगाना है एक डब्बे और दो डब्बे साथ में, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे हम दोनों को साथ में कॉपी कर लेंगे। कॉपी करने के बाद यहाँ पे हम फिर से ऐसे ही लगाएंगे जैसे मैंने लगाया था। तो यहाँ पे मैं आपको एक बार फिर से बता देता हूँ कि आपको जो ये पहला वाला डब्बा है इसके लास्ट में लगाना होगा, दूसरे वाला डब्बा को तीसरे पे और चौथे पे, यानी दोनों साथ में लगाना होगा, और तीसरे वाले पे लास्ट में और चौथे वाले पे तीसरा और चौथा साथ में, यानी दोनों में लगाना होगा, ठीक है। इस तरह करने के बाद आपको कुछ नहीं करना है, एक बार इसको कॉपी कर लेना है इस तरह का पूरा सेलेक्ट करके। उसके बाद नीचे की तरफ आके और यहाँ पे एक, एक डब्बे नीचे को यहाँ पे पेस्ट कर देना है ऐसे, ठीक है, जैसे कि आप देख सकते हैं। उसके बाद फिर से यहाँ पे आपको फिर से वैसे ही पेस्ट कर देना है, सिर्फ आपको यहाँ पे अब कॉपी और पेस्ट करना होगा, ठीक है। एक बार दोस्तों हम फिर से एक बार यहाँ पे हम कॉपी और पेस्ट कर लेते हैं ऐसे, ठीक है, जैसे कि आप देख सकते हैं। या फिर आप चाहें तो ऐसे भी कर सकते हैं, यहाँ पे इसको ऊपर की तरफ लेके जाके ऐसे छोड़ देना होगा, ठीक है, जैसे कि आप देख सकते हैं, ऐसे भी आप कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम ऐसे ही रहने देते हैं, ठीक है, ऊपर की तरफ ले लेते हैं इसको और थोड़ा सा आप जैसे चाहें वैसे बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, आपको जैसा साउंड पसंद आए वैसा बना सकते हैं। तो यहाँ पे हम क्या कैसे लगाएंगे, इसको हम नीचे की तरफ ही ला लेते हैं, ठीक है, ऐसे, और एक बार प्ले करते हैं, ठीक है। तो चलिए मैं एक बार प्ले कर लेते हैं।
ठीक है, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा हो चुका है। आप जैसे चाहें वैसे लगा सकते हैं। यहाँ पे जो है इसका साउंड थोड़ा कम आ रहा है, यानी वॉल्यूम थोड़ा कम आ रहा है, तो उसके लिए आपको यहाँ पे तीर के आइकन पे क्लिक करना होगा। तीर के आइकन पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे जो है आपको सबसे पहले प्लस पे क्लिक करना है, उसके बाद मैं आपको इसको छेड़छाड़ करना सिखाऊंगा। ठीक है, प्लस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको लेवल को ले लेना होगा। तो यहाँ पे हम लेवल ले लेते हैं। लेवल लेने के बाद इसका जो अब आप, आपको यहाँ पे दिख रहा होगा जीरो डी बी, तो आप इसको बढ़ा घटा के चेक कर सकते हैं। ठीक है, जितना चाहें आपके सॉन्ग के हिसाब से यहाँ पे रख सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आपको करना क्या होगा, उसके बाद ये जो आपको दिख रहा है, ये जो gms का ये पूरा का पूरा pattern दिख रहा है, ये जो आइकन, इस पर आपको करना क्या होगा, यहाँ पे आपको सबसे पहले लेवल पे क्लिक करना है ऊपर की तरफ। उसके बाद यहाँ पे जो है ये वॉल्यूम है, तो यहाँ से भी आप बढ़ा सकते हैं। तो यहाँ पे हम बढ़ा के देखते हैं। ठीक है, तो यहाँ से आप इसका वॉल्यूम जो है लेवल का कंट्रोल कर सकते हैं, जितना चाहें रख सकते हैं यहाँ पे। ठीक है, उसके बाद दोस्तों आपको करना क्या होगा, यहाँ पे आपको वॉइस जो दिख रहा है, यहाँ पे आपको वॉइस पे क्लिक करना है। वॉइस पे क्लिक करने के बाद दोस्तों ये जो आपको डी बी माइनस जो दिख रहा है बारह, इस पर आपको जैसे मैं यहाँ पे सबसे पहले प्ले करके सुनाता हूँ, और ये जो इसका वोकल है यानी जो साउंड दे रहा है अभी वो चेंज होता जाएगा। ठीक है, मैं आपको प्ले करता हूँ और उसके बाद यहाँ पे इसको माइनस और प्लस करता हूँ, आपको समझ में आ जाएगा। ठीक है, तो चलिए मैं एक बार प्ले करते हैं। ठीक है, तो दोस्तों एक चीज़ मैं आपको यहाँ पे बता देना चाहता हूँ कि आप gms का एक ही pattern बना के अलग-अलग साउंड में यहाँ पे जो है यूज कर सकते हैं। कैसे, यहाँ पे आपको वोकल पे आना होगा। वोकल पे आने के बाद ये जो आपको आइकन दिख रहा है ब्रश, इस ब्रश को आपको जितना माइनस जितना प्लस रखना है उस हिसाब से यहाँ पे आपको साउंड देने वाला है। ठीक है, इस चीज़ को आपको ध्यान में रखना है, यानी यहाँ पे आपको ज़्यादा छेड़छाड़ नहीं करना है। यहाँ पे सिर्फ आना वोकल पे और यहाँ पे लेवल पे, ये दो चीज़ को आपको छेड़छाड़ करना है, बाकी चीज़ों को आपको छेड़छाड़ नहीं करना है। ठीक है, तो चलिए एक बार हम और प्ले करते हैं। तो दोस्तों इस तरह जो है आप gms pattern बना सकते हैं। और यहाँ पे जो है हम एक pattern छोटा सा ले लेते हैं, तो ड्रम्स पे जाते हैं और किसी एक को हम ले लेते हैं, ये वाला। तो चलिए मैं यहाँ पे थोड़ा सा pattern बना लेते हैं। और अगर आपको pattern बनाना नहीं आता है तो उसके ऊपर भी मैंने बहुत सारे वीडियो बना के रखा है। ठीक है, तो आप चाहें तो चेक कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लिंक मिल जाएगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, तो वहाँ से भी आप देख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। और यहाँ पे इसको हम फुल कर लेते हैं और प्ले करते हैं।
ठीक है दोस्तों, और इसको कॉपी करके जो है आप कहीं पे भी ले जाके पेस्ट करके और इसका क्या करना है, जैसे कि ये जो आपको दिख रहा है इसको एडिट करके और यूज कर सकते हैं। जैसे कि ये जो आपको दिख रहा है इसको आप नीचे ऊपर भी करके इस तरह से कहीं पे भी ले जाके इसका साउंड का जो क्वालिटी होगा थोड़ा चेंज होगा, बाकी काफ़ी मज़ा आने वाला है। ठीक है, तो इस तरह जो दोस्तों आप gms pattern को बना सकते हैं अपने fl studio mobile के अंदर। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया, पसंद आया तो लाइक करें और इस चैनल पर नए तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें, क्योंकि मैं इस चैनल पर इसी तरह की वीडियो लाता ही रहता हूँ। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।